हेलो दोस्तों, welcome back to Garage Official. और आज हम Comparison करने वाले हैं TVS Apache RTR 160 2V जो दावेदारी पेश करती है in front of Bajaj Pulsar 150। अब ये जो दोनों बाइक्स है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थे अपने ज़माने में और आज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे पैमाने पे इनके सेल्स फिगर्स है। एंड स्पेशली Bajaj Pulsar 150 अभी भी बहुत ज़्यादा सेल होती है एंड इसकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है, अभी भी कम नहीं हुई है। बट जो TVS Apache RTR 160 2V आती है, इसके सेल्स फिगर काफ़ी हद तक नीचे गए हैं एंड इसके पीछे का मेन रीज़न है इसमें अब जो लैक ऑफ फीचर्स देखने को मिले हैं एंड जो प्राइस पॉइंट पे आती है वहाँ पे मुझे लगता है ये उतनी ज़्यादा अपील नहीं कर पा रही है to the larger audience. But यहाँ पे हम बात करेंगे इन दोनों प्रोडक्ट्स के बारे में क्योंकि ये दोनों प्रोडक्ट्स काफ़ी नेक टू नेक है एंड इसमें 19-20 का फ़र्क ही है। सो अगर आप जा रहे हो मार्केट में एक ऐसी बाइक ख़रीदना जो आपको एक लाख के बजट के आसपास देखने को मिले, तो वहाँ पे ये दोनों बाइक्स आपके नज़र में आएंगी। तो अब हम जानेंगे कि कौन सी बाइक किसके लिए बेहतर साबित हो सकती है एंड कौन सी बाइक आपको कंसीडर करनी चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे इन दोनों बाइक्स के प्राइस के बारे में। सबसे पहली चीज़, TVS Apache RTR 160 की जो एक शोरूम प्राइस है वो है एक लाख तीन हज़ार रुपये एंड जो आपको Bajaj Pulsar 150 आती है उसकी एक शोरूम प्राइस है ninety eight thousand five hundred rupees, लगभग 99,000 के आसपास। तो दोनों में लगभग चार हज़ार रुपये का फ़र्क है। अब अपाचे में आपको छः कलर ऑप्शंस एंड दो वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं एंड आपको बजाज पल्सर में आपको तीन कलर ऑप्शंस एंड तीन वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं। चलिए अभी बात करते हैं इनके पावर एंड परफॉर्मेंस के बारे में। तो सबसे पहली चीज़ आपको बता दूं, जो आपको अपाचे RTR आती है उसमें आपको 15.31 bhp का पावर देखने को मिलता है एंड आपको 13.9 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देखने को मिल जाता है जो लाजवाब है। और कंपेयरिंग द प्राइस पॉइंट आपको पावर फिगर्स काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। ये 160 सीसी का इंजन देखने को मिलता है एंड पल्सर में आपको 150 सीसी का इंजन देखने को मिलता है, बट इसमें जो पावर है 13.8 bhp की है एंड 13.25 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देखने को मिलता है जो कंपैरेटिवली कम है। एंड पल्सर थोड़ी हैवी भी है कंपेयरिंग द Apache RTR जो लगभग 9 से 10 किलो हैवी हो जाती है। अब हम बात करने वाले हैं, इसमें आपको दोनों में 5 स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिलता है, दोनों इंजन्स आपको एयर कूल्ड देखने को मिल जाएंगे एंड इसमें जो फ्यूल टैंक है ना, यहाँ पे TVS Apache RTR 160 काफ़ी ज़्यादा let down करती है क्योंकि सिर्फ 12 लीटर का ही टैंक देखने को मिलता है एंड पल्सर में आपको 15 लीटर का टैंक देखने को मिल जाता है जो काफ़ी कमेंडेबल है। अब जो ARI के हिसाब से माइलेज क्लेम किया जा रहा है इन अपाचे जो लगभग 45 के आसपास है एंड मैं इसे काफ़ी हद तक अग्री भी कर रहा हूँ क्योंकि इस बाइक में आपको माइलेज इतनी ही मिलती है, ज़्यादा से ज़्यादा 50 तक शूटअप हो जाती है एंड बजाज पल्सर में आपको 50 अबव माइलेज आराम से मिल जाती है। So which is great thing. Tank capacity भी ज़्यादा है तो राइडिंग रेंज भी ज़्यादा हो जाता है।
एक फुल टैंक में लगभग 700 किलोमीटर्स आप क्रॉस कर सकते हो एंड यहाँ पे अपाचे जहाँ तक 500 किलोमीटर ही क्रॉस कर सकती है। तो यहाँ पे मैं कहूँगा यहाँ पे बजाज पल्सर काफ़ी बेहतर साबित हो जाती है। अब आगे बात करेंगे ब्रेक्स, व्हील्स एंड सस्पेंशन के बारे में। तो दोनों ही बाइक्स आपको सिंगल चैनल एबीएस के साथ में देखने को मिलती है, which is really good thing. Single channel ABS देना काफ़ी बढ़िया चीज़ हो जाती है इन टर्म्स ऑफ सेफ्टी। दोनों में ही आपको डिस्क देखने को मिलते हैं एंड पीछे के आपको ड्रम देखने को मिल जाते हैं। अब इसमें जो फ्रंट का ब्रेक साइज़ है वो 270 का है एंड आपको जो पल्सर में 260 का देखने को मिल जाता है। दोनों में आपको 17 इंच के ही टायर्स देखने को मिलते हैं जो आपको ब्लैक अलॉय व्हील्स के साथ में आते हैं। आगे भी 17 एंड पीछे भी 17 देखने को मिल जाएंगे। अब अपाचे में आपको जो आगे का टायर 17 इंच का देखने को मिलता है वो ट्यूबलेस है 90 बाई 90 सेक्शन का, और जो पीछे का टायर है वो है 110 बाई 80 सेक्शन का टायर। वहीं पे आपको पल्सर में थोड़े पतले टायर्स देखने को मिलते हैं 80 बाई 100 के at the front and 100 by 90 at the back. But इसका यूज़ कहाँ हो जाता है, माइलेज में आपको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी इस वजह से। बट I think यहाँ पे भी आपको थोड़े बड़े टायर्स, थोड़े वाइडर टायर्स देखने को मिलते तो वो I think better choice हो सकती थी। अब दोनों में आपको फ्रंट में टेलीस्कोपिंग एंड पीछे ट्विन शॉक एब्जॉर्बर्स देखने को मिल जाते हैं। एंड जैसे मैं वेट की बात कर ही रहा था तो यहाँ पे मैं बता दूँ जो आपको अपाचे आती है उसमें आपको 139 केजीज़ का वेट देखने को मिलता है, which is lighter than 9 KG, और पल्सर आपको 148 केजी का देखने को मिलता है, which is quite heavy bike. So अगर आपकी हाइट कम है तो आपको थोड़ा सा टैकल करने में इशू आएगा, बट इतना ज़्यादा भी नहीं है क्योंकि इसके डायनामिक्स काफ़ी कमाल के हैं पल्सर के। एंड ये एक ऐसी बाइक है जिसका डायमेंशंस भी काफ़ी कमाल के हैं, लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। एंड इसके लुक में ज़्यादा इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये अभी भी वैसे ही शानदार लगती है। अब दोनों के लेंथ के बारे में बात की जाए तो जो अपाचे आती है उसकी लेंथ है 2085 एंड पल्सर की लेंथ है 2055, ठीक है। एंड जो ओवरऑल विड्थ है अपाचे की वो है 730 की एंड जो पल्सर आती है वो है 765 mm की। अब हाइट की बात करें तो 1105 का ओवरऑल हाइट है इन द अपाचे एंड 1060 का ओवरऑल हाइट है इन द पल्सर. ओके, अब व्हील बेस की बात की जाए तो काफ़ी सिमिलर है दोनों बाइक्स में, जहाँ पे आपको अपाचे में 1300 mm की व्हील बेस देखने को मिलती है एंड पल्सर में 1320 mm की व्हील बेस देखने को मिल जाती है। यहाँ पे एक चीज़ मैं काफ़ी अच्छी प्रेस करना चाहूँगा अपाचे को, क्योंकि इसका ग्राउंड क्लियरेंस कंपेरेटिवली पल्सर से काफ़ी ज़्यादा है, 180 mm का है, so that in any conditions ये बाइक काफ़ी अच्छी परफॉर्म करती है। एंड पल्सर में सिर्फ 165 mm की आपको देखने को मिल जाती है ग्राउंड क्लियरेंस। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस के बारे में। तो दोनों ही बाइक चलाने में काफ़ी बढ़िया है। इसमें आपको एक चीज़ मैं कहूँगा जो आपको halogen lights at the front देखने को मिलते हैं दोनों ही पल्सर में, जो I would say एक let down है comparing the price of the bike, जो ये प्राइस पे बिकती है। यहाँ पे एलईडी लाइट्स देना मैंडेटरी हो जाता है, पीछे ज़रूर एलईडी टेल लैम्प्स मिलते हैं।
अब कुछ अच्छी चीज़ें मुझे लगी है अपाचे के बारे में, वो पहले बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़, इसमें कॉर्नरिंग करने में बहुत ज़्यादा अच्छा कॉन्फिडेंस देखने को मिलता है, डायनामिक्स बहुत ही बढ़िया है, इंजन काफ़ी स्मूथ एंड पोटेंट है एंड इसकी राइड क्वालिटी खराब रास्तों पे बहुत ही शानदार है। तो ये थोड़ी अंडररेटेड बाइक ज़रूर है, सेल्स फिगर्स उतने नहीं है बट I would say चलाने में बहुत ही बढ़िया है। एंड जहाँ पे पल्सर की बात की जाए तो इसका इंजन परफॉर्मेंस काफ़ी कमाल का है एंड इसका जो सर्विस नेटवर्क है ऑल ओवर इंडिया में कोई आसपास भी नहीं आता, तो उस मामले में भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड मेंटेनेंस वाइज भी काफ़ी सस्ती है comparing the TVS Apache RTR। तो यहाँ पे कहूँगा दोनों ही बाइक्स नेक टू नेक है एंड ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, प्राइस में थोड़ा बहुत डिफरेंस है तीन से चार हज़ार का। अब यहाँ पे मैं कहूँगा जो सी चीज़ें मुझे अच्छी नहीं लगी, सबसे पहली चीज़ अपाचे RTR का मुझे लुक उतना अट्रैक्टिव नहीं लगता है वन सिक्सटी टू we का। जो फोर वी आती है उसका लुक काफ़ी ज़्यादा शार्प है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है एंड वो मुझे बेहतर लगता है। एंड इसमें आपको लैक ऑफ फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे जो I would say competition ज़्यादा दे दे रही है कंपेयरिंग द अदर बाइक्स. अब यहाँ पे मुझे पल्सर में क्या अच्छा नहीं लगा है एंड इसका जो पीछे का टायर है वो मुझे बहुत ही स्किनी एंड पतले लगते हैं, तो वहाँ पे कॉर्नरिंग में थोड़ा सा मुझे इशू आता है with this bike. But overall मैं कहाँ कहूँ तो दोनों बाइक्स बहुत ही बढ़िया है, माइलेज फिगर्स भी लगभग सेम है, बट यहाँ पे पल्सर को थोड़ा एज ज़्यादा है। अगर आपको एक ऐसी बाइक चाहिए जहाँ पे आपको माइलेज अच्छी मिले, परफॉर्मेंस भी मिल जाए एंड आपको मेंटेन करने में भी सस्ती हो, तो वहाँ पे Bajaj Pulsar 150 आप चूज़ कर सकते हो। बट अगर आपको एक ऐसी बाइक चाहिए थोड़ी हटके चाहिए, जहाँ पे आपको लुक्स थोड़े अलग चाहिए, साथ में परफॉर्मेंस भी अच्छी चाहिए, अगर आपको लॉन्ग डिस्टेंस पे लेकर जाना है, आपको कॉर्नरिंग करने में मज़ा चाहिए, तो वहाँ पे आपके लिए TVS Apache RTR भी अच्छी चॉइस हो सकती है। दोनों ही बाइक्स बहुत बढ़िया है। अगर आपको जिसके लुक्स ज़्यादा पसंद है आप वो कंसिडर कर सकते हो। अगर आप मुझे पर्सनली पूछोगे तो Bajaj Pulsar 150 मैं चूज़ करूँगा, क्योंकि इसका मेंटेनेंस कम है, माइलेज बेटर है, चलाने में भी फंटास्टिक है। तो यहाँ पे मुझे बजाज पल्सर ज़्यादा बेहतर प्रोडक्ट लगा है comparing TVS Apache RTR। तो आपको ये Comparison कैसा लगा एंड आपको ऐसे Comparisons और भी देखने हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, ऐसे Comparison लाने की कोशिश करूँगा। और यहाँ तक वीडियो देखा है तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। Take care, ride safe.